आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ज़्यादा टेस्टी, मार्केट से भी ज़्यादा परफेक्ट और सॉफ्ट बर्फ़ी की रेसिपी। आप इस दिवाली में ये चने की दाल की बर्फ़ी बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपकी फैमिली में सबको बहुत पसंद आएगी। इसे बनाना भी आसान है, टेस्ट में बहुत बढ़िया।
I hope आपको आज की रेसिपी पसंद आएगी। अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दें और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो आइए फ्रेंड्स, रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले हम ले लेंगे आधा कप जितनी चने की दाल और इसे एक बार पानी से अच्छे से वॉश कर लेंगे। बाद में इसे ट्रांसफ़र करेंगे कढ़ाई में और इसे एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे हाई फ्लेम पर। इसे हमें तब तक भूनना है जब तक कि जो दाल है उसका पानी अच्छे से सूख नहीं जाता। आप अगर दाल को काफ़ी टाइम तक भिगो कर बनाते हैं बर्फ़ी तो बहुत टाइम लगता है, लेकिन अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो आपका टाइम जो है बहुत ज़्यादा बचेगा। ये देखिए हमारी दाल जो है अच्छे से ड्राई हो गई है, कहीं से भी गीली नहीं है। अब हम इसे ठंडा होने देंगे, जब ये ठंडी हो जाएगी तब हम इसे पीस लेंगे। और ये देखिए हमारी जो दाल का पाउडर है वो बनके बिल्कुल तैयार है। इसे ट्रांसफ़र कर लेते हैं एक बाउल में और इसमें डाल देंगे तीन बड़े चम्मच सूजी। सूजी डालने से जो हमारी बर्फी है वो एकदम दानेदार बनेगी और अच्छे से मिला लें। अब हमें इसकी भुनाई करनी है। बस इस स्टेज में आपको थोड़ी सी मेहनत लगेगी। जितने अच्छे से आप इसे भूनेंगे आपकी बर्फी उतनी ही ज़्यादा बढ़िया बनेगी टेस्ट में। मैंने यहाँ पे घी गर्म किया है, इसमें हम डाल देंगे हमारी दाल का मिक्स और अच्छे से कंटिन्यू चलाते हुए मीडियम लो फ्लेम पर इसकी भुनाई करेंगे। दाल को भूनने में आपको करीबन बीस से पच्चीस मिनट का टाइम लगेगा मीडियम लो फ्लेम पर। आपको हाई फ्लेम बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर आपने इसे हाई फ्लेम पर भूना फिर आपकी दाल में कलर तो बढ़िया आ जाएगा, लेकिन ये एकदम कच्ची रहेगी और टेस्ट अच्छा नहीं आएगा आपकी मिठाई का। इसलिए आपको बस थोड़ी सी मेहनत करनी है, इसे अच्छे से भूनते रहना है। और जब इसका कलर इस तरीके से चेंज हो जाए तब इसे बढ़िया सी महक आने लगेगी, आप समझ जाएं ये अच्छे से भुन गई है। अब हम इसे निकाल लेंगे और साइड में हम बना लेंगे खोया। मिठाई वगैरह में जो मार्केट का खोया रहता है उससे अच्छा टेस्ट नहीं आता, इसलिए मैं आपको घर में ही खोया की रेसिपी जो है वो शेयर कर रही हूँ। तो थोड़ा सा मैंने मिल्क पाउडर लिया है, इसमें हम दूध डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस घोल को हम बाद में यूज़ करेंगे, इससे जो हमारा खोया उसमें लच्छे बहुत अच्छे आते हैं। अभी बस हमें दूध को स्टर करते रहना है कंटिन्यू। एक एक स्टेज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ जिससे आपको बनाने में कोई भी प्रॉब्लम ना आए। ये देखिए यहाँ पे दूध काफ़ी गाढ़ा हो गया। अब हम हमारा जो मिल्क पाउडर का मिक्स है वो डाल देंगे और अच्छे से मिला लेंगे। मिल्क पाउडर डालते ही आप नोटिस करेंगे जो हमारा खोया है वो अच्छे से गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया। ये देखिए, आप चाहें तो इस स्टेज में एक दो चम्मच घी ऐड कर सकते हैं, या फिर अगर आपको लग रहा है घी डालने की ज़रूरत नहीं है, कढ़ाई में ज़्यादा ही नहीं लग रहा है, तब आप इसे कंटिन्यू इसी तरह चलाते रहें। ये देखिए, तो ये हमारा होममेड खोया बनके तैयार है। अब हम इसमें डाल देंगे दाल।
और दाल को भी हम करीबन चार से पाँच मिनट भून लेंगे मीडियम फ्लेम पर। इससे भूनने से जो हमारी बर्फी है उसमें टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप एक बार ट्राई कीजिएगा, आप फर्क खुद नोटिस करेंगे, टेस्ट अच्छा आएगा, एकदम बढ़िया हमारी जो बर्फी है वो महकेगी। ये देखिए हमने अच्छे से भून लिया है खोया के साथ, देख सकते हैं एकदम दानेदार इसका टेक्सचर हो गया। अब हम बनाते हैं चाशनी। चाशनी बनाने के लिए हम ले लेंगे पानी, सेम क्वांटिटी में डाल देंगे चीनी और इसे अच्छे से चलाते रहेंगे और तब तक पकाएंगे जब तक कि चीनी जो है वो मेल्ट नहीं हो जाती। अभी मैं यहाँ पे डाल रही हूँ थोड़ा सा फूड कलर। फूड कलर जो है मैंने थोड़ी सी चाशनी के साथ मिक्स किया था, बाद में ऐड किया है, जिससे कि अच्छे से डिसॉल्व हो जाए। आपके पास अगर घर में फूड कलर नहीं है, आप बिना फूड कलर के भी बर्फी बना सकते हैं। ये देखिए जो चाशनी है वो हल्की चिपचिपी हो गई है। बस अब हम ये हमारी जो दाल का मिक्स है वो डाल देंगे, अच्छे से मिला लेंगे। इसे अब हमें तब तक पकाना है जब तक कि जो दाल है वो कढ़ाई नहीं छोड़ने लगती, यानी कि ये जमने की कंसिस्टेंसी में नहीं आ जाती। अगर आपने बहुत ज़्यादा ये गीला जो है छोड़ दिया, कम पकाया, फिर आपकी बर्फ़ी सेट नहीं होगी, काफ़ी टाइम लगेगा सेट होने में। इसीलिए आपको इसे तब तक पकाना है जब तक कि ये कढ़ाई नहीं छोड़ने लगे, और जब ये कढ़ाई छोड़ने लगे तब हम इसे ट्रांसफ़र करेंगे। ये देखिए एकदम परफेक्ट हमारी दाल का मिक्स तैयार है। एक प्लेट में मैंने घी लगा लिया था, उसी में मैं ये ट्रांसफ़र करी हूँ, अच्छे से फैला लेंगे और इसके बाद अब हम इसे चिकना कर देंगे। बाद में इसमें लगाएंगे चांदी का वर्क, क्योंकि ये हम मिठाई जो है फेस्टिवल्स में बनाते हैं तो ये एकदम मार्केट जैसी दिखनी चाहिए। ऊपर से मैं गार्निश कर रही हूँ पिस्ता से, जिससे देखने में और भी बढ़िया लगेगी। और दस मिनट बाद इसके पीसेस कट करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स एकदम परफेक्ट हमारी मखमल जैसी जो है मिठाई बनी है। देख सकते हैं पीसेस कितने आराम से कट हो रहे हैं, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है बनाने में, और बनाना कितना आसान है, कोई भी बना सकता है। और आपको टेक्सचर भी दिख रहा होगा, थोड़े इसमें दाने दाने, जैसे कि हम मोहन थाल बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही, इनफैक्ट उससे भी बढ़िया टेस्ट आएगा। आप एक बार ये मिठाई जरूर बनाएगा। अब मैं आपको पीस जो है निकाल के दिखाती हूँ। एक ये देखिए एकदम बढ़िया माउथ मेल्टिंग पीस। इसे हम सर्व करेंगे प्लेट में और इसी तरह से सारे पीस जो है निकाल लेंगे। ये देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं। तो आप फ्रेंड्स एक बार ये मिठाई अपने घर में बना के जरूर ट्राई कीजिएगा, है ना एकदम परफेक्ट। एक पीस मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए इसका टेक्सचर कितना बढ़िया है। तो फ्रेंड्स आप एक बार ये रेसिपी अपने घर में जरूर ट्राई कीजिएगा, आपकी फैमिली में सबको बहुत पसंद आएगी। I hope आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें।